चलो बाढ़को केम छे बजया माने बाढ़को अपने पेलु चेप्टर मनो विजनान एक विजनान छे पेला लेक्चर मानो विजनान नो अर्थ मनो विजनान नी व्याख्या व्याख्या नी समझूति आपी बिजा लेक्चर मानो विजनान नो स्वरूप ए समझाईव અજે ઉંં તમને મનો વિગ્નાનનું ધીએએ પ્રશ્ન થાય મનો વિગ્નને પુણ ધીએઈ વોઈ गोडासरा साइब छे ये तमें आउशो ले वारम वार केशे के दरेक दिकरी नू कोई धियेई चोकस हो जोई के मारे क्या सुधी पोचुँछ धियेई वगर नू जीवन छे नकामू तमें नकी करो के गिर्णार चड़ूँँच तो तमें चड़ी शको जीवन मा नकी जिनो क पर ये तो मानसकें आगर जईशक्तु नथी तमें नकी केरोई के मारे बारमा धुरण मा आटला पर्शंटेज लेवा छे तो एना माटे मेनत करे पन वीचारीन बेशी जाउग जे आवे ते थासे तो आपड़े ए तरफ मेनत करता नथी तो बाड़को आजे आपड़े मनो विग्नाननु धिये टुक्नांध माटे मोस्टाइम पी छे हमेशा त्रण मार्क्समा आप्रश्ण पूछाईश तो मनो विग्नानना धिये ना मुख्य मुदा त्रण चार छे वरणन, स्पष्टी करण, आगाही अने नियंत्रान बिजीवार जोवबाड़को वरणन, स्प पुष्टी करण, आगाही अने नियंत्रान, मनो विग्नान, सव थी पेला, कोई पन वर्तननु निरिक्षण करेच, निरिक्षण कैरा पछी, आ वर्तन केम करेचे, एनू ए वरणन करेच, बाड़को मानवीना जिवनननु कोई धियेई वोई, ए मनो विग्नाननु पन धिय पन केटलाक धियेयो छे, मेक इदू एम चार वर्णन, सपष्टी करण, आगाही अने नियंत्रान, ए मानु पेलू आपणे जोई ए छी ये वर्णन, मनो विग्नाननु धियेई, मानव वर्तननु वर्णन करवानु छे, मनो विग्नाननु विशेई वस्तु, मानव वर्तन छे, आथी, मानव वर्तन केवू छे, जो जो बाड़को, मानव वर्तन केवू छे, सारिरिक छे, मानसिक छे, आंत्रिक छे, बाहिय छे, जोई सकाई तेवू छे, के नई, आवा वर्तन वर्णनो अभ्यास करेच, तेना परिणा में केवा परिवर्तनो आवे, वगेरे बाब अभ्यास वस्तुना वर्णन करेने तेने अभ्यास मा आगण वध्वा माटेनो प्रयत्न करेच आथी मनोविग्नान शव थी पेला कोने समझावानू तो वर्तन्य समझावा शव प्रथम तेने वर्तन्य समझावा माटेनू वर्णन चे ए सरु करियू अनि ए एनू मुख्य धिये ईरियू मनो विग्नान नू काम सुच, आपड़े आगड़ेनी व्याखेई जोई, के मनो विग्नान वर्तन नू विग्नान छे, व्यक्ति आम वर्तन करे छे, तो सुका आम करे छ, एनी पाछड क्या कारणो जवाब दार छे, मात्रा आम थियू, एटले वस्तुने जोई अने मुकिनत देतु, आम थियू, तो एनी पाछड क्यू कारण जवाब दार छे, एटले पेलो पोईट अतो मनो विग्नान ना धिये योनो वर्तन न, बाड़को बिजो पोईट छे, स्पष्टी कराण, स्पष्टी कराण कोने केवाई, पेला तो एनो अर्थ समजी ये, स्पष्टी कराण एटले शू, कोई पन घटिना छे, कोई बनाव छे, कोई परिस्थिती उभी धाईच, तो आ त्रणे त्रण बाबत केम बनेच, ए, एनी पाछड क्यू कारण जवाब दार छे, ए नकी करे, तेने स्पष्टी कराण केवाई, उन तमने के एक जम्प लाप रस्ता उपर तमें जाओ छू, अकस्माद थाईच, अकस्माद थिया पछी, एने निरिक्षण करवानू का थवा पाछण नू कारण सुच, कोनी भूल छे, केवी रितना थियू, क्या संजोगो मा थियू, आ बधूज नकी करे, अने पछी एनू तारण तारवे, क्या आम थाईओ, तो मनो विग्णान आने सुकेवामा आवे छे, स्पष्टी करण, बाड को खास नोंधो, अभियास स्वस्तुना वर्तननू, पछी नू बिजुधिये, स्पष्टी करण छे, स्पष्टी करण एटले, शू, एक मार्क माटे, मोश्टा एमपी प्रश्ण बनाव छ घटना के, परिस्थिती केम उद्ववे छे, तेना कारणोंनू स्पष्टता, एटले, के स्पष्टी करण छे, मनो विग्णान मानव वर्तनना, पाचलना कारणों सोधी, मानवी, आवा प्रकारनू वर्तन केम करेच, अथवा तो केम ठाईच, तेनी स्पष्टता करवा ये प्रयास करेच, एटले, के स्पष्टी करणों ये प्रयत्न करेच, उदारन आईपुछे, के कोई व्यक्ती अमुक परिस्थितीमा डरेच, ब्राबर्च, तो मनो विग्णान मात्रों डरेचें साम्ढ़ीने बेशी न थी रेतु, मनो विग्णान तेनी पाच्छडना का कारणों सोधी अने स्पष्टता करेच, के आउँ छे एटले डरेच, कोई पन व्यक्ती विश्वरस पछीनी उमरमा पोतानी समस्या ओछे, एनों सामनों न करीशक्तु ओई, तो मनो विग्णान एनू पन संसोधन करेचे, के बनीशके, के भविश्यके ज्यारे ये नान शामनों करीशक्तु नथी, इतला माटे मनो विग्णान छे, एना वर्तनने तपासे, तपाईसा पछी एनू एस पष्टी करण करे छे, के आम हतु आ डरे छे, तो एनी पाच्छर नू आ कारण छे, त्यार पछीनों पोईट छे, आगाही, पिला एनू वर्णन कैरू, वर् पछी एस मात्र बेसी नथी रेतु, परन्तु एनी आगाही करे छे, के आउँ छे, तो आम ठाई, चो बाड को आगाही को ने केवाई, के ना वर्तन उपर्थी नके करे दिये, भविश्यमा यावा बनी शक्से, अमेरिकामा एक स्कूल छे, जिया, नाना प्राइमरीना प्रास दरम्यान केवा-केवा प्रकार्नी प्रवरूतियों करे छे, मनोव एग्नानीको याँ बेठा-बेठा जुए छे, एना एक-एक वर्तन उपर एनू सतत निरिक्षन होई छे, अने एना उपर्थी आगाही करे छे, के भविश्यमा आ बाडक, आ स्टेच सुधी चुवानी शकी यता छे, एम mनोव एग्नानिको एनू वर्णन के रापस जिएनू स्पष्टी कराण करे छे, और जिक्ष्टी करराण होई पेजिए यहनी आगाही करे छे, वे आगाही कोने केवाई, सुँ छे आगाही एटले सुँ, तो आगाही के भविश्य कथन एटले, कोई पन विग्णान मा स्थापीत थयेला नियमोने आधारे, करवामा आउती ते छेत्र अंगे नी पूर्व कल्पना, क्या आम छे तो आम थासे, नानु बाड़क छे, ए ना उपर्थी, एनी आगाही करी शकाई के अतियारे आनामा आवावा लक्षनों छे, तो भविश्यमा ए आउँ बनवानी शक्यता छे, एटले बनाव बैना पेलानी पूर्व कल्पना, एटले शुकेवामा आउशे आगाही, विग्णान पोताना विशय वस्तुनों अभ्यास वर्णन के स्पष्टी करण करी ने अटकी नथी जतु, परंतु, नियमोने आधारे आगाही करी, पविश्य कथन करवा माटेनों पन ए प्रयास करेच, दाखला तरीके, हवामान शास्तर छे, हवामाननु वर्णन के स्पष्टी करण करी नटकी नथी जतु, के आउँ थास परन्तु अवामान केवुरे शे, गर्मीनु प्रमान केवुवो शे, वर्षाद आउशे के नई, वगेरेनी पन आगाही करे छे। यहीं, मानव वर्थन्नी आगाही उताना सिधान्तोना अधारे करेछ, दाकला तरीके, मनोविग्नानमा बाड उचेरनी पधतियो माथी, माता पिता बाडकने केवी रितना उचेरे, तो बाडकनु व्यक्तितु अकेवु बने, ते तेना सिधान्तो उपर आधारीच छे, चो बाडको, अत्ति सई सिस्तना वातावरणमा बाडकने उचेरवामा आवे, मनोविग्नानिको केछे, तो पविश्यमा बाडक छे, ए वधारेडर अनु भवेश, कोई पन परिस्थितिनो शामनो करीशक्तु नथी, बाडकना उचेरमा, माता पिताये पन धियन राखवानु बाडकने बाडकना बाडकनो फंचेर, खुब सिस्त बाडावातावरणमा करे तो बाडक छे खाली जग्या बने केवु बने छे डर्पोक थाई छे तेवी आगाही करी शकाई तेज प्रमाने सिक्षन प्रेनना आवेग वगेरेने लगता सिधान्तोने आधारे मानव वर्तननी आगाही करवानू धियेई पन मनो विग्नान मा जोवा मले छे मनो विग्नान वेक्तिने केम जीवन जीवने एट सिख्वेच बाडकोनो उचेर मातापिता ये केवी रितना करवो केवी रितना पोते एना जीवनमा आगड जाई जो बाडको एक खास तियरना मातापिता ने एक एपर समझावानी जुरूर छे के बाडक ने जो तमारे तो हम्मेसा बाडक ना तमें वखान करो आतो घरे कोई गेस्ट बेस्वाईवा होई अने बधा बेठा वोई तो इना बाडक नी वातों वातों के वी करता वा बधी नेगेटिव अमारा बाडक नाम न थिया वर्दून एत्रो टीवी जोवे छे नेतों मोबाइल रमे छे अने तिया सुधी बाडक प्रतिये दरिक माता पिताना पोजेटिव वलन हुवा जोई ये त्रोन एनी खराब बाबत छे बे एनी सारी बाबत छे तो बे बाबत नो तमें श्विकार करी इना वखान करो नई किये सत तेने नेगेटिव अटले के खराब बाबत कईया करवी क तारामा फोल्ट छे तो अबधाब उपर थी ये आगाही करी शके छे अने छेलो पोईट छे नियंत्रन जो बाडको नियंत्रन वगर नुँ जिवन छे ने नकामु दरेक वेक्ति उपर कोई ने कोई बाबत नु नियंत्रन सोटक आवो उजोई पणे नी मात्रा फेरो उज करता होई तो तमारा उपर नियंत्रन सिख्षक आवीन काई किये जी नहीं तो बाडको कोई दिवस एना पिरियेड मा सांत रेने तो शिख्षक नु बाडक उपर नियंत्रन वगर जोई ये नियंत्रन हसे तो भविश्यमा तमे सारा रस्ता उपर जाशो नानु येवेक एक जाम पलापू नियंत्र न न वोई अन्ने माता ये जो ने प्रोच साहन न वाई पुए तो भविश्य माँ बाड़क शूं थाई एक मोटा मोटो चोर एक कोर्ट माईनो केस चालतो तो एह आरी जाई छे ए चोर ने पुछवा माँ आवे छे के आटली मोटी चोरी करी तो एनी पाचड कई व्यक्ती जवाबदार छे अथवा तो हवे पचिना समय मा तमने कोईने मढवा देवा मानो आवे छेल्ले तमे कोने मढवा नी अपेक्सा राखो छो एने किदू के आजे उमारी माता एकने जमढवा मागू छो जरजे एने छूटापी एने माताने बोलावी एने वात करे छे के मा ज्यारे उं प्राइमरी मा भणतो तो बाल मंदिर मा हतो तियारे सव थी पेला मारा अने एक इरेजर उंग लई अने घरे आये वो तियारे ते मने एम गिदू के अतियारे तू छान मुनुँआ राखी दे अने अतियारे न लई जातो न करेने खबर पड़ी जासे थोड़क समय पछी तूदे स्कूले लई जाजे जो ए समय दर्म्यान ते मने एक आपड़े एनी आगाही करी शक्किये छी एक एक वर्तन खराबोई तो एने चोकस क्यो के तारू आ वर्तन बराबर नथी ए चोर बैनों छे क्या कारणे बैनों छे ए तपासवानू काम मनोवैग्ना निको करे छे आ एनू मेन धियाई छे छेल्लो पॉइंट छे नियंत्रन एक मार्कस मा घणिवखत प्रश्ण पुछाई छे नियंत्रन एटले शूं। नियंत्रन एटले स्थापित थाएला नियमोने आधारे मनुस्यनी मुष्केली छे, चीन्ता छे, प्रतिकूर्ता छे, वगेरेने अल करवा माटे, करवामा आवता, प्रयतनों ने मडेली शपडता कोने नियंत्रन केवाई चिवननी मुष्केली ओई चिन्ता ओई परिस्थिती अनुकूर्ण ओई एने प्रतिकूर्ता केवाई वगेरे हल करवा माटे ये सतत प्रयत्नो करे एने सुकेवामा आउशे नियंत्रन बिजा शब्दमा कई ये तो नकारात्मक के तकलिप उभी करे तेवी परिस्थिती टाडवा माटे करवामा आउता प्रयाशो दरेक विग्नानने पोतानू एक धिये वोईज जिना थी मानवीनी समस्या छे गटाडी शकाई दाखला तरिके अवामान सास्त्र आगाही करे के खुब भारे वर्षाद पड़ से येने तो मात्र आगाही के री परंतु आ परिस्थितीने पोची वडवा माटे पूर्ने आउत्तु अटकावानो प्रयास करवामा आवे अथवा पूर्थी केवू ओछामा ओछू नुक् प्रयास के नियमों माटे सिधान्त नो उपियोक धाईच दाखला तरिके कोई बाड़क अपराध करे अथवा बाड़ गुना खोरी नो वत्ता बनावो पाचर क्या कारणों जवाबदार चे नानु बारक छे ए चोरी करे चे तो एनी पाचर क्यू कारण जवाबदार चे ए सोध्वा माटे नो प्रयास छे ए मनोवेग्नानिको करे छे इने अटकाओ के नियंत्रन मा राखवा नो प्रयास थई सके छे आज प्रमाणे समाज मा पुर्वग्र छे मनोवलनों छे परिवर्तन कई रिते आवे एक बिजावचे सततक्रार थती ओई तो एनी पाचर क्यू क पारण जवाबदार छे ए सोध्वा माटे पन नियंत्रन छे ए खुब जरूरी छे आम छले मनोविग्नान ना धेमा वर्णन छे स्पष्टिकरं छे आगाही छे औने निय मनो शमावे स्करवामा आवे छे उप्रांत वर्तमान समया मनोविग्नान द्वारा जो खास जीवनने वधारे सुखी, शम्रूद, सांती प्रद अने जो तमारे आनंत दायक बनावानो प्रयास मनो विग्णान पोताना दियेईमा करे छे आम मनो विग्णाननू मुख्य दियेई आखे आखा प्रश्णनों बाढको सारांस छे मुखी अधियाई मानवीना जीवननी गुणवत्ता सुधारवानू छे के मानसनु जीवन केम बेस्ट बने ए माटेना मनो विग्नानना सतत प्रयास छे केम सारे रिते जीविन शके जीवनमा कोई पंड समसिया आवे तो समसियाने दूर केवी करी ते करी शकीए एक एक परिस्थिती व्यक्ति माटे केवी रितना आनंदा यक थाई ए तरपनू मनो विग्नाननू मुखिय दिये छे तो आत्रण मार्क्स मां पुछायो प्रश्ण छे, खास याद राखो, टुक्नुन मां पुछाय तो, चारे चार पोईंट लखवा, के मनोविग्नान ना दिये मा वर्णन, स्पष्टी करण, आगाही अने नियंत्रण, अवे पछीनो प्रश्ण, पछीना पिरियेड मां मनोव ग्नान नो उद्भव अने विकास आपने चोशी, चालो, आउजो बाड़को